नमस्कार मुलांनो, मी Radhika Miss. आ, आपण मागच्या जी I P railway आपण चॅप्टर बघितला होता, म्हणजे तुमच्यासाठी नेक्स्ट चॅप्टर आहे. मी तर सोबती शिकवते कारण मला वेळ आहे तसा मी आपले चॅप्टर्स पूर्ण करते आहे. तर काझीरंगा स्थूल वाचन. काझीरंगा म्हणजे काय? काझीरंगा म्हणजे एक नाव आहे, गेंडा, गेंडा जिथं असतो काझीरंगा एक हे आहे, अ, अभयारण्य आहे, अ, वाईल्ड सेंचुरी आहे ती. आणि दुसरं म्हणजे आसाममध्ये आहे ते. हा स्थूल वाचन आहे. स्थूल वाचन म्हणजे काय हो मुलांनो? तर स्थूल वाचन म्हणजे रैपिड रीडिंग. तो बच्चों स्थूल वाचन मीन्स रैपिड रीडिंग में आपको अभी तक जो मैंने चैप्टर पढ़ा है, कविता पढ़ा है, उसके आपको पैसेज या वो संतवाणी वगैरह आपको आएगी, उसके बिलोंग अकॉर्डिंग आपको क्वेश्चन पूछे जाते हैं. बट स्थूल वाचन में आपको कोई पैसेज नहीं आता है, तो ये आपको छः मार्क के लिए आता है स्थूल वाचन. तो मतलब एक ही बार नहीं, जो टोटल बुक में चार होते हैं, चार में से आपको कोई दो पूछे जाते हैं, तो दो में से आपको भी चार ऑप्शन दिए जाएंगे, तो चार में से बच्चों आपको यहाँ पे दो लिखने होंगे. ओके बच्चों, तो देखो यहाँ पे काझीरंगा स्थूल वाचन. वसंत अवसरे लिखित ये काझीरंगा एकोणीसशे सात एकोणीसशे शहात्तर, कवी प्रवास, प्रवास वर्णनकार यात्री हा स्फुट कवितांचा संग्रह, भिक्षूंच्या प्रदेशात लाल नदी मिळे डोंगर ही प्रवास वर्णने प्रसिद्ध. प्रवास वर्णनात निसर्गाच्या देखण्या रूपांसोबत या प्रदेशातील लोकजीवनाचे सूक्ष्म अवलोकन, चिंतन व समाजवादी भूमिकेतून केलेले विश्लेषण आढळते. प्रस्तुत पाठात लेखकांनी काझीरंगा अभयारण्याच्या जंगल सफारीचे वर्णन केले आहे. आज हम लोग बैठे बैठे चलो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी करके आते और इधर की उधर की नहीं तो काझीरंगा रायनासॉर गेंड्याला भेटून येऊयात. आपण काय करूयात आता इथे बसल्या बसल्या गेंड्याला भेटून येऊयात. खूप छान आहे चॅप्टर. जसं मी म्हटलं जी I P railway तुम्ही कंटाळणार नाहीत, तसं हाही चॅप्टर आहे. मे बी माझं असं असेल की मी शिकवते म्हणून मी दोन्ही तुम्हाला लँग्वेजमध्ये शिकवते, तो कोई बच्चा बोर नहीं हो. पहला मेरा वही रहता है कि अगर जो मराठी बच्चा ना हो या आपकी लैंग्वेज नहीं है तो मैं सब कुछ अगर मराठी में बोलूँगी तो आपको कुछ नहीं समझेगा. तो आपको समझने के लिए कि आपको मराठी अच्छे से समझने के लिए मुझे हर एक शब्द आपको हिंदी में बताना पड़ता है. ओके बच्चों, तो इसके लिए आपको उस भाषा के लिए थोड़ा सा इंटरेस्ट जो है वो अप होता है. ओके बच्चों, अभी देखो, सुमारे दोनशे पासष्ट चौरस किलोमीटर विस्तार असलेली काझीरंगा पशुस्थळी अथवा अभयारण्य साऱ्या भारताचं एक भूषण आहे. मिनिमम 225 एकड़ के एकड़ उसका ये है, जोग्राफिकली उसका डायग्राम है. तो काझीरंगा ये पशुस्थळ है, सेंचुरी है, वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है. तो अभयारण्य साऱ्या भारताचं एक भूषण आहे, मतलब एक ऑनर है इंडिया के लिए, ये ऑनर है काझीरंगा. एक आफ्रिका सोडल्यास इतके विविध आणि असंख्य पशुपक्षी आसामशिवाय जगाच्या पाठी पाठीवर इतरत्र कुठेच आढळत नाहीत. I repeat, after Africa सिर्फ आसाम के काझीरंगा में आपको बहुत सारे एनिमल बर्ड्स यहाँ पे आपको दिखेंगे. एक आफ्रिका में, आफ्रिका के बाद हमारे आसाम काझीरंगा में. इतकेच नव्हे तर आसाममध्ये वावरणारे काही प्राणी जगाच्या पाठीवर दुसरे कुठे कुठेही आढळत नाही. देखो बच्चों, यहाँ पे जो मिलने वाले जो एनिमल्स है वो ऑल ओवर वर्ल्ड में कहीं नहीं दिखते हैं. और हमारी इंडिया की ग्रेटनेस देखिए कि यहाँ पे आसाम में होने वाले कुछ ऐसे एनिमल्स है जो अख्खे पूरी दुनिया में कहीं आपको नहीं दिखेंगे. एग्जाम्पल, हुलॉक नावाचा एक पुच्छविहीन वानर फक्त आसामात आढळतो. विदाउट टेल आपने मंकी देखा है? नहीं ना, मैंने भी नहीं देखा है. तो ये सिर्फ हमको आसाम जाके मिलेगा और कहीं पे भी दुनिया में नहीं दिखेगा. उसका नाम है हुलॉक. फक्त आसामात आढळतो, भारताच्या इतर कुठल्याही प्रांतात त्याची वस्ती नाही. वो कहीं पे भी पाया नहीं जाता है. त्याचे हुलॉक हे नावसुद्धा त्याच्या आवाजावरून पडले आहे. उसका आवाज़ कुछ रहेगा अलग से, उसका ट्यून, तो उसके आवाज़ से उसका नाम हुलॉक यहाँ पे हो गया है. आसामचे वैशिष्ट्य दाखवणारा दुसरा प्राणी म्हणजे एक शिंगी गेंडा. आसाम, आसाम और काझीरंगा ये दो नाम सुनते ही एक ही नाम याद आता है, एक शिंगी गेंडा, अ वन हॉर्न रायनासोर. ओके, अभी देखिए, राज्याचे प्रतीक म्हणून आसामात ठिकठिकाणी त्याचे पुतळे उभारलेले आढळतात. तो ये उस स्टेट का सिंबल, सिंबॉलिक एक एनिमल है. तो हर जगह पे आप आसाम, अगर आप आसाम गए हो तो आपने देखा होगा कि आसाम में हर जगह पे उसके स्टैचूज वहाँ पे आ, खड़े हैं. कोणी म्हणेल हा अगदी निर्बुद्ध प्राणी एखाद्या राज्याचे प्रतीक म्हणून का पसंत केला जावा? आप बोलेंगे उसको अक्कल ही नहीं है, वो एकदम निर्बुद्ध है, बुद्धि नहीं है. ऐसे प्राणी का सिंबल, सिंबॉलिक स्टैचू या आसाम वाले क्या पागल हो गए लगाने के लिए? नो, उसके बिहाइंड बहुत अच्छा रीज़न है. और इससे अच्छा क्लीन और क्या बोलते हैं सोशल, सब सोशल क्लीनिंग फॉलो करने वाला कोई दूसरा एनिमल नहीं होगा. कैसे, देखिए अभी आगे. पण प्रथमदर्शी वाटतो तितका हा प्राणी टाकाऊ नाही. जो पहली बार देखे इतना वो गंदा और यूजलेस एनिमल तो बिल्कुल नहीं है. हर एक एनिमल किसी ना किसी कारण के लिए इम्पॉर्टेंट होता है, वो उसकी अपनी प्रकृति की, प्रकृति के लिए इम्पॉर्टेंट है. तो हम लोग नहीं जज करना चाहिए कि ये आ, मतलब यूजलेस है या यूज़फुल है, नहीं, सब यूनिक है अपने आप में. कोणीतरी इंग्रज कवीने गेंड्यावर एक लहानशी कविता करून तो माणसांपेक्षा कसा श्रेष्ठ आहे हे दाखवले आहे. तो कोई अंग्रेजी पोएट ने उसके ऊपर पोएम भी लिखी है और बताया है कि वो कैसे ग्रेट है कंपैरेटिवली हमारे ह्यूमन से.
एखाद्याचा पुतळा पाहणे आणि त्याला प्रत्यक्ष पाहणे यात फरक असतो. देखो यहाँ पे मैं, मैं यहाँ पे उसका पुतळा देख रही हूँ, स्टैचू देख रही हूँ और सामने देख रही हूँ, बहुत ज़्यादा इसमें डिफरेंट होता है. मैंने भी एक्चुअली आज तक राइनासोर नहीं देखा है, टीवी में देखा है, बस उतना ही मूवीज़ में देखा है, बट रियल में नहीं देखा है मैंने. तो मी तर गेंडा व त्याच्याबरोबर आसामातले इतर पशुपक्षी प्रत्यक्ष व जवळून पाहण्याची संधी मिळावी म्हणून काझीरंगाला आलो होतो. तो हमारे जो लेखक है वसंत अवसरे, ये बोलते हैं कि काझीरंगा में मैं आया ही था स्पेशली गेंडा मतलब राइनासोर को देखने के लिए, गेंडे को देखने के लिए, और मैं स्पेशली आया था यहाँ पे बहुत सारे जो पशु मतलब एनिमल्स है, बर्ड्स है, इनको देखने के लिए आया था. अशा ठिकाणी वन्य पशु बहुधा सकाळी लवकर अथवा सूर्यास्ताच्या वेळी पाहायला मिळतात. तो आपको पता होगा, वाइल्ड लाइफ अगर आपने सफ़र किया है, जंगल सफ़र किया है, तो आपको पता होगा कि वहाँ पे जो गाइड होते हैं वो आपको बताते हैं कि आपको एक तो मॉर्निंग, अर्ली मॉर्निंग या तो जो सनसेट होता है उस टाइम पे आपको जानवर जो एनिमल जो है बाहर दिखते हैं. तो उनको भी वैसे ही कहा था. आदल्या रात्री खूप पाऊस पडला होता, तेव्हा सकाळी जर पावसाची बुरबुर चालू राहिली तर जंगलात जाणे कठीण हे मी जाणून होतो. आसाम साइड में वगैरह कंटिन्यूअसली बारिश कभी भी होती है, तो यहाँ पे बारिश की बुरबुर चालू ही थी, तो उन्होंने सोचा था कि अगर बहुत ज़्यादा पानी हो तो जंगल में जाना इम्पॉसिबल है. पण माझे नशीब जोरदार होते. दुसऱ्या दिवशी सकाळी आकाश पूर्णपणे निरभ्र होते. यस, हमारे लेखक कहते हैं कि मेरा नसीब ज़ोरों पर था और नेक्स्ट डे पे पूरा जो स्काई था वो क्लीन हुआ था और मैंने इजीली मैं यहाँ से चलता रहा. मैं पूर्वीचा वारा पण इतका शांत होता की जंगलात फिरणाऱ्या जनावरांना आमचा वासही येणे कठीण होते. तो पूर्वेचा वारा जो ईस्ट साइड से जो विंड आ रही थी वो भी इतनी स्लो थी कि आपको पता होगा जो एनिमल रहते हैं वो बाय स्मेल हमको और उनकी सिक्स सेंस जो रहती है कान, उससे हमको पता चलते है कि यहाँ पे आजू बाजू में कुछ है. बट जो विंड था वो इतना स्लो था कि एनिमल्स को यहाँ पे कुछ भी भनक भी नहीं लगती थी कि यहाँ पे कोई ह्यूमन्स आए हैं. काझीरंगाची भूमी ही कर्दम भूमी, कर्दम मतलब कीचडवाली भूमी, चिखल, चिखलवाली अशी ती भूमी होती. इथल्या कमरे इतक्या चिखलातून फिरणे माणसाला अशक्यच होते. कहाँ तक बोला मैंने? कमरे तक. कमरे मतलब कमर, अपने कमर तक, वेस्ट तक, यहाँ पे वेस्ट बोलते हैं ना कमर को, यहाँ तक पूरा कीचड़ रहता है, वहाँ पे हम लोग चल सकेंगे? नो, बिलकुल भी पॉसिबल नहीं. शिवाय इथे सर्वत्र इतके उंच गवत वाढलेले असते की त्यात हत्तीवर बसलेला माणूसही लपून जातो. ग्रास आपने कहाँ तक देखी है? मैंने तो ओके, मेरे यहाँ नी तक मैंने ग्रास देखी है, वहाँ के ऊपर मैंने नहीं देखी। बट आपने सुनी है कि अगर आप हाथी पे बैठे हो और आप नहीं दिखते, इतनी ग्रास होती है। यस, यहाँ पे आसाम में जाना पड़ेगा आपको ये देखने के लिए। तो यहाँ पे बता रहे हैं कि इतनी ग्रास होती है कि हाथी पर बैठा हुआ इंसान भी ग्रास में नहीं दिखेगा, इतना वहाँ पे ग्रास होता है। प्रवाशांना या जंगलात फिरवून आणण्यासाठी आसाम सरकारने पंधरा वीस हत्ती खास शिकून तयार ठेवलेले आहेत। तो आसाम गवर्नमेंट में क्या किया है कि लोग तो चलते नहीं जा सकते हैं, ग्रास भी होती है और कर्दम भूमि है तो कीचड़ वाली एरिया है, तो इन्होंने दस पंद्रह जो हाथी है उनको ट्रेन किया है। उनको जैसे हम लोग जीप में या तो कोई रहता है गाइड उसके साथ हम लोग जाते हैं, तो ये लोगों ने हाथियों को सफारी के लिए यहाँ पे ट्रेनिंग दी है। हे हत्ती वन्य पशूंना घाबरत नाहीत व दाट गवतातूनही मार्ग काढू शकतात। तो उन्होंने क्यों रखा है हाथी को? तो एक तो वो किसी वाइल्ड जो एनिमल रहता है उससे डरते नहीं हैं बिल्कुल भी हाथी, और कितनी भी ग्रास हो वो इजीली अपना रास्ता निकाल लेते हैं। साधारणतः असा समज आहे की गेंडा हत्तीच्या अंगावर चालून जातो, पण शेजाऱ्याला निष्कारण कारण देणे वन्य पशूंच्या रक्तातच नसते। ऐसा मानना है कि गेंडा कभी-कभी हाथी पर हावी हो जाता है, मतलब उसके अंग पर कभी अटैक करता है खुद से, but without any reason, without any reason बिल्कुल भी कोई वाइल्ड एनिमल हमें कुछ भी तकलीफ नहीं देता। ये वाइल्ड एनिमल के खून में ही नहीं रहता है कि आपको जाके आपको सताए या तो आपको कुछ आप इंज्योर करे। गेंडा देखील या नियमाला अपवाद नाही। तो हाथी ने भी कुछ, हाथी से भी उसको लगा हुआ कुछ डेंजर, तभी वो अटैक किया उसने। क्वचितच केव्हा तरी एकटा असलेला गेंडा समोरून येणाऱ्या पशुवर धडक मारायला निघतो। कभी कभी अब अकेला रहता है राइनोसोर और उसको मन होता है, मन चला होता है, वो अकेला कोई अगर दिखता है एनिमल ग्रुप में नहीं है, अकेला आ रहा है, तो जाके उसको डायरेक्टली धडक मारता है। पण एकलकोंडेपणाचे पर्यवसान तिरसटपणात झाले नाही तर नवलच। क्योंकि बिकॉज ऐसा क्यों करता है, तो वो अकेला रहता है, गेंडा कभी ग्रुप में नहीं रहता है। बाकी के एनिमल देखो सब अपने अपने ग्रुप में रहते हैं, और एक राइनोसोर ऐसे रहता है कि वो अपने ग्रुप में नहीं रहता है, तो अकेला रह के वो तिरसटपना मतलब थोड़ा सा साइको हो जाता है, तो ऑब्वियसली कभी कभी ऐसे मनचली हरकत वो कर देता है। अभी आगे, जगातील प्रचंडकाय पाण्यात भारता प्राण्यात भारतातील एकशिंगी गेंड्याचा चौथा नंबर लागतो म्हणतात। देखो पूरे ऑल ओवर वर्ल्ड में हमारे आसाम के जो गेंडा है उसका वर्ल्ड में फोर्थ नंबर लगता है। महाकाय मतलब अ ह्यूज एनिमल, बड़ा एकदम वन्य पशु। पहिल्या तिघात आफ्रिकी हत्ती, भारतीय हत्ती, आफ्रिकेतला सफेद गेंडा यांचा समावेश आहे। तो पहले तीन में कौन है? पहला है अफ्रीका का एलिफेंट है, देन इंडियन एलिफेंट है, Then अफ्रीका का वाइट कलर का भी राइनोसोर होता है, उसके लिए आपको अफ्रीका जाना पड़ेगा, उसमें है सब। जंगलात फिरण्यासाठी मला एक हत्तीण मिळाली होती, तिचे नाव होते वैजयंती। वाह, देखो हमारे जो वसंत अवसरे लेखक है, इनको भी वहाँ पे जंगल सफ़र करने का था, तो उनको एक हाथी दी गई थी, इसका नाम था वैजयंती। मोठी देखणी इंद्राच्या ऐरावताची मुलगी शोभेल अशी अशी ती होती। तो इन्होंने उसकी व्याख्या डेफिनेशन कैसे की कि इतनी ब्यूटीफुल थी कि इंद्र जो भगवान है उनका जो वाहन है वो है ऐरावत। ऐरावत मतलब आपको सबको पता है कि वो भी एलिफेंट है, तो वो उस ऐरावत की बेटी ये सूट हो, इतनी ज़्यादा ब्यूटीफुल, ऐसे उन्होंने यहाँ पे उसको एक्सप्लेन किया है। चालत पण अशी होती ऐटीत की गवतातून चालताना जणू रेशमी साडी सळसळते आहे वाटावे। वाह, तो चलती भी ऐसी थी कि अगर ग्रास से चलती हो तो ऐसे ऐसे करके कोई रेशम की जो साड़ी है वो उसकी पल्लो जो है वो ऐसे ऐसे करके होता है ना, वैसे वो हमारी वैजयंती चल रही थी। निघाल्यापासून थोड्याच वेळात एका जराशा उघड्या ठिकाणी आली आणि माहुताने खूण केल्याबरोबर उभी राहिली। तो हाथी को जो ट्रेन करता है माहुत बोलते हो उसको, तो माहुत बैठा था उसके साथ, तो एक ओपन एरिया में आके माहुत ने उसको कुछ साइन किया और वहाँ पे वो रुक गई। समोरच आमच्याजवळ एक गेंडा अगदी निश्चल उभा होता। निश्चल मतलब विदाउट मूविंग, वहाँ पे सामने वो खड़ा था। चिलखत घालून पहाऱ्यावर उभ्या असलेल्या एखाद्या विशालकाय योद्ध्यासारखा। तो चिलखत मतलब प्रोटेक्शन कोट डाल के कोई एक आर्मर या कोई एक क्या बोलते हैं उसको, आर्मरी बोलते हैं या तो सैनिक जो बोलते हैं, ऐसा खड़ा हुआ ऐसे वो वहाँ पे लग रहा था। विशालकाय योद्धा, योद्धा मतलब जो लड़ाई करता है उसको बोलते हैं योद्धा। तो योद्धासारखा वो दिख रहा था। जराशी मान हलवून त्याने आमच्याकडे पाहिले, मग मनात नक्की केले की आपली जागा सोडून पुढे मागे होण्याची जरूरत नहीं। उसने थोड़ा सा अपना जो नेक है ऊपर किया और देखा मुझे इनसे कुछ खतरा है नहीं है, तो उसने बिल्कुल भी या यहाँ मुँह किया ना वहाँ वहाँ मुँह किया, वो अपनी जगह पे स्टेबल था। त्याचा फोटो घेण्याची माझी मनीषा जाणून माहुताने हत्तीणीला चुचकारत चुचकारत उभी केली। मी गेंड्याचे मनसोक्त फोटो घेतले। मेरी इच्छा, मनीषा मतलब इच्छा, मेरी इच्छा देख के माहूत को समझ गया मुझे इसके फ़ोटो लेने हैं, तो उसने हाथी को वहाँ पे थोड़ा सा चुचकार चुचकार मतलब स्टॉप स्टॉप ऐसे करके कुछ थोड़ा उसको वहाँ पे खड़ा कर दिया और वहाँ पे उसने बहुत सारे अपने मन से फोटोज़ उस रायनासोरस के ले लिए। त्या माहुताकडून दोन गोष्टींची माहिती मिळाली। बाजारात गेंड्याच्या नाकावरील शिंगाची किंमत जवळजवळ दोन हजार रुपये इतकी असते। उस माहुत से मुझे दो बातें पता चली कि बाजा बाज़ार में जो गेंडे के नाक के ऊपर जो हॉर्न रहता है ना, वन हॉर्न, उसकी जो अप्रॉक्सीमेटली कीमत दो हज़ार रुपये मिलती है, अभी ज़्यादा होगी, ये तो तब की कहानी, अभी तो ज़्यादा होगी। और दूसरी है की शरीर थंड राखण्यासाठी चिखलाने अंग माखून घेणारा हा या सामाजिक आरोग्याचा भोक्ता असतो। तो अपने ऊपर कीचड़ उड़ा के लेने वाला जो राइनासोर, आपको लगा कितना गंदा है, बट नो, ये एक्चुअली साम सोशल आरोग्य मीन्स, आरोग्य मीन्स हेल्थ, सोशल हेल्थ का फॉलोअर है। अभी ये कैसे, यही इसकी खासियत है। सबंध मोठ्या जंगलात फक्त एकाच ठिकाणी जाऊन तो आपली विष्ठा टाकतो। ऑल ओवर जंगल में, इतना बड़ा जंगल है, लेकिन पर्टिकुलर एक ही जगह पे जाके वो विष्ठा, विष्ठा मतलब यहाँ पे होता है पॉटी बोल सकते हैं हम लोग, तो अपनी पॉटी वहाँ पे वो करता है जाके। ओके बच्चों, अभी आगे, घाण वाटेल तेथे टाकू नये, शेजाऱ्या पाजाऱ्यांना त्रास होईल असे वागू नये, हे समजणारा गेंडा निसंशय शहाणाच म्हणला पाहिजे, है ना, होशियार गेंडा। कहाँ पे भी भले दस किलोमीटर वो आगे जाए, बट वो वापस अपने टॉयलेट के लिए वही जगह आता है जहाँ पे उसने पास दो तीन बार किया था। वो हर जगह पे गंदा नहीं करता है। वो सिर्फ हम लोग इंसान लोग ऐसे रखते हैं कि हमको यहाँ पे दिया है हमको सोचने की शक्ति, फिर भी लोग अपने आ, स्वच्छ भारत और सुंदर भारत नहीं बनाते हैं, अपनी बुद्धि यहाँ पे नहीं चलाते हैं। तो एक्चुअली ये ये होशियार है ना, हमसे बहुत होशियार है ना गेंडा। माहुताने खूण केली व गरकन वळसा घेऊन वैजयंती दुसरीकडे निघाली। फिर माहुत ने वापस से उसको आ, कुछ एक आ, ये किया, आ, इशारा किया और टर्न करके वैजयंती जो है वो दूसरी साइड पे निकली। अभी त्याचवेळी एका पांढरा शुभ्र गाय बगळा डोक्यावरून पंख हलवत उडाला। उसी टाइम पे एक वाइट कलर का आ, गाय बगड़ा, गाय के ऊपर बैठने वाला क्रेन, आपने देखा होगा जहाँ पे मच्छीज वगैरह फिश वगैरह रहते हैं वहाँ पे ये बगड़े मतलब ये जो क्रेन है वहाँ पे वो दिखते हैं। मी लगेच मनात नक्की केले की जवळपास कुठेतरी रान म्हशींचा कळप असला पाहिजे। तो हमारे लेखक ने ऐसा सोचा कि ज़रूर यहाँ पे भैंसों का एक झुंड यहाँ पे आजू बाजू में होगा। माझा तर्क खरा ठरला। मेरा जो एक डाउट था वो एकदम प पक्का हो गया। गिरकी घेऊन बगळा जिथे उतरला त्या दिशेने माहुताने वैजयंतीला हाकारले आणि पाच पंधरा म्हशींचा एक कळप शांतपणे चरताना आमच्या दृष्टीस पडला। तो माहुत ने वहाँ पे बाजू से वो गायों के बाजू से, भैंसों के बाजू से थोड़ा सा वैजयंती को लेके गया और वहाँ पे थे ही पाँच पंद्रह भैंस जो है वो वहाँ पे ग्रास जो है वो खा रहे थे। तो बच्चों एक और एक है कि ये जो बगुले रहते हैं ये गाय के आगे पीछे क्यों रहते हैं, उसका भी रीज़न हमारे लेखक ने दिया है। म्हशी गवतातून चालतात त्यावेळी गवतातले अनेक लहान कीटक घाबरून हवेत उडतात। जो भैंस है जो गवत पर ग्रास पर चलती है तो डर के जो स्मॉल इंसेक्ट्स रहते हैं वो उड़ जाते हैं वहाँ से। ओके, त्यांना खाण्यासाठी बगळे नेहमीच म्हशींच्या जवळ अथवा त्यांच्या पाठीवरही येऊन बसतात. तो उनको खाने के लिए ये जो वाइट कलर के क्रेन है, बगुले हैं, वो खाने के लिए उनके पीठ पर बैठते, ना कि ऐसे टाइम पास के लिए। <laughs> या आपको लगता होगा बैठते, आप सोचे कभी आपने कि जो बगुले रहते हैं, कौवे रहते हैं, कभी कभी वो जो एनिमल रहते हैं, वाइल्ड एनिमल, उनके पीठ पर क्यों बैठते हैं? तो एक तो उनकी पूंछ हिलती है, वो पूंछ हिलने से वहाँ के आजू बाजू के इंसेक्ट्स उड़ते हैं, तो वो खाने के लिए। ओके बच्चों, अभी आगे। या विशाल शिंगाच्या दहा पंधरा म्हशींच्या मधून वावरणारे बगळे पाहून मनात आले की निसर्गाची ही काळ्यावरची पांढरी लिपी केव्हा तरी कागदात चित्री केली पाहिजे। तो ये जो नेचर में मैंने देखा कि काले काले भैंसों पर सफ़ेद सफ़ेद बगुले बैठे हैं, वो देख के मेरे मन में आ गया कि ये नेचर का जो वाइट पर ब्लैक कलर का आर्ट किया है वो मैं कभी तो इसका पेंटिंग बनाऊं या तो ड्राइंग बनाऊं, ऐसे हमारे लेखक कहते हैं। आसामी जंगलातल्या या रानम्हशींची सिंग शिंगे दिसायला मोठी सुंदर आणि विशाल अर्धचंद्राकृती। तो देखो आसामी, आसाम में जो रानमशी है उनकी भी स्पेशलिटी है कि उनके जो हॉर्न रहते हैं बहुत ब्यूटीफुल रहते हैं और हाफ मून ऐसे वो दिखते हैं। हत्तीपेक्षाही उंच असलेल्या एलिफंट ग्रास हत्ती गवतमधून चिखल तुडवत माहुताने वैजयंतीला पुढे काढले। तो जो हाथी के, हाथी से भी जो हाइटेड है उनको क्या बोलते हैं, एलिफेंट ग्रास। तो उसमें से चिखल को, चिखल से निकलते निकलते मतलब कीचड़ से पैरों से रौंदते रौंदते ये अपनी वैजयंती आगे आगे आ गई। थोडे अंतर चालून गेल्यावर मध्येच थांबून तिने सोंड वर केली आणि तुतारीसारखी दीर्घ किंकारी किंकाळी फोडली। थोड़ा गया होगा उसने, डिस्टेंस थोड़ा गई होगी, तो उसने अपना जो आ, ये है उसका सोंड है, सोंड को बोलते हैं यहाँ पे। तो बच्चों देखो माहुता ने तो सोंड वर केली, सोंड मीन्स ट्रंक, एलिफेंट ट्रंक। तो अपने ट्रंक ऐसे ऊपर किया उसने और कुछ स्मेल किया और जोर से उसने वो चित्कारा। हाथी, हाथी काय करतो, चित्कारतो। तो उसने वो नॉइज निकाली अपनी और तुतारी के जैसी थी। मला वाटले काहीतरी संकट आहे। तो अपने लेखक को लगा कि कुछ ना कुछ प्रॉब्लम यहाँ पे आ गया। माहुताने इकडे तिकडे नजर फिरवली आणि हत्तीणीला पुढे चालण्याची सूचना केली। उसने यहाँ वहाँ नज़र घुमाई, कुछ टेंशन नहीं है, तो उसने हथनी को बोला चलो आगे चलो। सावधपणे पावले टाकत गवतातून चालत ती एका डबक्यापाशी आली। वो धीरे धीरे करते एक छोटा सा पॉन्ड था वहाँ पे वो आ गई। डबक्याच्या काठावर एक हरिण मरून पडले होते। तो वहाँ पे एक डब उसके साइड साइड में पॉन्ड के साइड में एक डियर जो है वहाँ पे मरा था। हत्तीणीने पुन्हा किंकाळी फोडली आणि तोंड हवेत फिरवून चारी दिशांचा वास घेतला। उसने स्मेल किया कि मतलब मर गया है या मारने वाला कहीं आसपास तो नहीं और कोई है क्या, ऐसे उसने देख लिया और अलर्ट थी खुद।
जणू काय मृत्यूची पावले आजूबाजूला कुठे रेंगाळत आहेत का की काय, त्याचा मागोवा ती घेत होती. उसको लग रहा था कि मृत्यूची पावले मतलब वो मर गई, अभी उनको वो पता नहीं कि नहीं हम मेरे साथ है, मेरे साथ संभालने वाले माहूत है, तो उनके पास कुछ प्रोटेक्शन रहेगा. वाइल्ड एनिमल वो सोच नहीं सकते थे, तो उसको लग रहा था कि ये मर गई तो मेरा भी कुछ बुरा होगा, तो उसने सब कुछ देख लिया और खुद अलर्ट हो गई. वैजयंती जरा खाली वाकायला लावले आणि आपल्या सोबत्याला खाली उडी मारायला सांगितले. त्या सोबत्याने खाली उतरून हरणाच्या प्रेताचे नीट निरीक्षण केले. तो जो माहूत के साथ एक कोई और एक था जो उसका असिस्टेंट था, तो असिस्टेंट को नीचे जाके उस हरिण को उसने उन्होंने माइन्यूटली ऑब्झर्व किया. निरीक्षण करणे म्हणजे पाहणे, ऑब्झर्व करणे. कुठल्या तरी प्राण्याने छातीवर शिंग खुपसून त्याची हत्या केली होती. अननोन एनिमल ने अपने हॉर्न उसके अंदर इंसर्ट करके वो हिरन का मा हिरन को मार डाला था. किती नाजूक सुंदर जीव, पण जनावरांच्या एका आंधळ्या वेड्या लहरीबरोबर चक्काचूर झाला त्याचे. माझे मन क्षणभर बधीर झाले. दुखी हो गया मैं. कितना सॉफ्ट, कितना नाजुक है हरिण, हिरन देखे ना आपने, कितना कोमल रहते हैं, सॉफ्ट हार्टेड रहते हैं, ब्यूटीफुल है. ऐसे एक कोई एक वाइल्ड एनिमल अपना गुस्सा या अपना खेल कुछ समझ के उसका जान ले लिया. काझीरंगाचा विस्तीर्ण वनप्रदेश तुडवत आणि भिजलेल्या वाऱ्यांवर मंद मंद गतीने तरंगत गिरक्या घेणाऱ्या जमिनीचा व गवताचा हा वास हुंगत वैजयंती प्रवासी बंगल्याच्या दिशेने चालू लागली. एंटायर डे फुल उनका बहुत ज़्यादा मेमोरेबल था. और धीरे धीरे जो हमारी वैजयंती है वो आगे आगे अपने पैर आगे आगे कदम आगे आगे डाल के, और विंड भी जो है वो स्लो स्लो आ रही थी, और वो कभी आजू बाजू का एनवायरनमेंट का स्मेल ले रही थी, कभी ज़मीन का, कभी ग्रास का, ऐसे स्मेल लेते लेते वो जो गेस्ट हाउस था वहाँ पे, गेस्ट बंगलो था वहाँ पे चली गई. का कोण जाणे, पण वाटेत पुन्हा ती थबकली आणि त्याचवेळी समोरून हरणांचा एक कळप उड्या मारत पळत पळत निघून गेला. तो पता नहीं चलते चलते हम एकदम से वहाँ पे वो स्टॉप हो गई और सामने से एक हिरन हिरनों का झुंड, कळप में झुंड, वहाँ पे जंप करके निकल गया. त्या हरणांकडे पाहून एका विलक्षण समाधानाने माझे मन भरून आले. वो हिरन मर गया तो उनका मन बधिर हो गया, दुखी हो गया. अभी ये जो हिरन दौड़ते हुए गए तो उनको बहुत अच्छा लगा, उनको बहुत सेटिस्फिकेशन हुआ हमारे लेखक वसंत अवसरे जी को. त्यांचा तो कळप सारंगाचा आहे असे मनाला वाटू लागले. तो उनका जो वो ग्रुप है वो सारंग का है ऐसे उनको लगने लगा. किंचित काळसर अंगावर अस्पष्ट पांढुरके ठिपके असलेल्या हरणांना संस्कृत भाषेत सारंग म्हणतात. तो ब्लैकिश, सॉफ्ट ब्लैकिश कलर.
उसके ऊपर अनक्लियर वाइट कलर के डॉट ऐसे दिखने वाले हिरन जो है वो संस्कृत में सारंग बोलते हैं. या हरणांचा कळप वेगाने जातो त्यावेळी एखादा काळा पांढरा ढग वाऱ्यावर तरंगतो आहे असे वाटते. ढगालाही संस्कृत भाषेमध्ये सारंगच म्हणतात. तो ऐसा लगता है कि ये हिरन के कळप, ये हिरन का ग्रुप ना होके आ, कोई जो एक ब्लैक कलर और वाइट एंड ब्लैक कलर का एक बादल, बादल मतलब क्लाउड, क्लाउड ऊपर वहाँ पे तरंगतो है, फ्लोट हो रहा है और ऐसे दिखता है कि वो आ, आपने देखा ना कभी जब डियर दौड़ता है तो ज़मीन पर बहुत कम रहते हैं पैर, ऐसे ऐसे करके वो जंप करते हैं और रन होते हैं. तो उनको लग रहा था कि वो ब्लैक एंड वाइट कलर के क्लाउड्स है और उसको भी, क्लाउड्स को भी संस्कृत में सारंग कहते हैं. वैशाखातल्या पांढुरक्या ढगासारखा क्षणाक्षणाला वेगळे रूप घेणारे मन तिथे घोटाळत असताना वैजयंती काझीरंगाच्या कडेला येऊन उभी राहिली. तो वैशाख में, अगर वैशाख मतलब अप्रैल में अगर हम लोग बादल दिख जाए तो कितना हैप्पी होंगे. वैसे मेरा मन वहाँ पे ही थोड़ा सा रेस्ट फील कर रहा था, तो वहाँ पे ही घूम रहा था ज़रा और देखते देखते वैजयंती जो है वो काझीरंगा में जो गेस्ट हाउस है वहाँ पे आ गई. प्रवासी बंगला तेथूनच जवळ होता. वहाँ से बस थोड़ा फ्यू डिस्टेंस में वहाँ पे मेरा रेस्ट हाउस था. तो उन्होंने आपको बैठे बैठे, हमारे लेखक ने आपको पूरा सफ़र करवा दिया, जंगल सफ़र करवा दिया, सफारी करवा दी. तो बच्चों आज ये भी चैप्टर ख़त्म हो गया, यूनिट टेस्ट के हमारे सब चैप्टर ख़त्म हो गए हैं. आपको ये चैप्टर के लिए अगर कुछ डाउट है तो मुझे कमेंट बॉक्स में लिखना और यहाँ पे जो आंसर्स है सब कुछ वो आपको मेरे वीडियो के बाद आपको यहाँ पे मिलेंगे. तर तुम्हाला कसा वाटतो व्हिडिओ, तुम्हाला माझा फायदा होतो आहे का व्हिडिओमध्ये, जरूर जरूर कमेंट करा, लाईक करा, सबस्क्राईब करा. तुमचे जेवढेही मित्र शाळेतले सगळ्यांनाही गोष्ट सांगा. मराठी आणि हिंदीचाही व्हिडिओ आपला येतोय. चला मुलांनो आता इथे थांबूयात. चला काळजी घ्या, धन्यवाद.